इसके पाइश कोई मुद्दा नहीं था ना भारती जंता पार्टे की पूर्ण बहुंत पे साथ सरकार बनेगी जी आई लेवल के नेता से पर्ची और खर्ची देनी परती थी तब किसी का नमबर आता था एक बरश्टा तार पार्टी है एक परिवार की पार्टी है किशान त अक्टूबर को परिनाम आएगा ऐसे में आज हम आप पहुंचें अटेली विदान सवा में यहां से भारती जंता पार्टी की प्रत्याशी है आरती सिंग्राओ दो बार से लगातार देखिए बीजेपी आ रही है दोहजार चोदा हो या फिट दोहजार उन्नीस हो और तीस आपको लग रही है अटेली विदान सवा में पूरे हर्याड़ा में किसकी सर्कार यहां एक तरफा माउल है बीजेपी का बैन आरती सिंग्राओ यहां पर बारी ममोच से विजे हो रहे है किसी के साथ कोई मुकावला नहीं एक तरफा चुनावाई यहां राव इंदर जीत क बड़ा परभाव है और उनका अपना एक रुटबा है और सारी शतिस बरादिरी की जनता उनका स्योग कर रही है अच्छा क्यों आरती सिंग्राओ को बिधायक बनना चाहेंगे एक वह नार नेता है हमारे लिए उनका पहला चुनाव है लेकिन उनने एक लंबी पारी खेलन का नेता हमें प्राप्त हुआ है अनील कुमार जी अनील जी क्या इस्तिति लग रही है आपके लिए पूरे हर्याड़ा विदान सब्चुनाम में किस की सरकार आ रही है कॉंग्रेस या भी भारती जनता पार्टे की पूर्ण भामत के साथ सरकार बनेगी जी तीसरी बार ती प्तर में बढ़ी आए बीजेपी ने एक नंबर का काम किया है जी अच्छा मैं जिस भी विदान सब्चुनाम में जा रहा हुए खर्ची पर्ची वाला मामला बहुत सुनने मारा है क्या हुआ करता था कॉंग्रेस सरकार में बहुत ब्रस्टाचार था किसी का भी नाम लेने बीजेपी भारती जनता पार्टी तीसरी वार सपने शपना कोई विदे सकता है सरकार बीजेपी कियानी है पूरन बहुत से आएगी तीसरी वार आएगी घ्राल क्याना की विदान सवा छेतर के अटली से हमारा जो प्रत्याषी है आरती की सिंह राओ चूले में सबसे ज्यादा मतों से घिए होंगी सबसे ज्यादा मतों से कम कितने वलतों से जी गट, कुंछ से पहले, इनने बद्तरें습। परिवारबाद नहीं अच्छा आपने परिवारबाद का जिकर छेड़ा वह पेंदर सिंग हुड़ा है मैं मुख्य मंत्री बनुगा बेटा कह रहा है मैं मुख्य मंत्री बनुगा कुमारी सेल्जा कह रही है सरकार आई तो मैं मुख्य मंत्री बनुगी क्या लगता है कॉंग कि कार रेकाल पूरा होने से पहले ही देखिए नायफ सिंग सहनी को चुन लिया जाता है लेकिन दूरी नहीं आई नहीं है कोई बात नहीं है इसे कम नंबर सब बढ़िया है क्या नाम इता हुजिए लगनलाल जंगडा क्या है सिथी आपको लग रही है आपकी शेयर यहां इक मुकाबला नहीं है क्या सिथी है चेत्र में कौन जीतरा है चेत्र कंदर अच्छी सेथी है रार्ति रावे की मानदार परिवार से है बे दाग है और दक्षनी आयाने की यह 10-15 शिटों पर आविंदर जीचिंगा दबदबा है तो आर्ती जी फिर बिधायक बनने जा रही है कम से कम हम तो चाहेंगे 40,000 से जीते हैं क्या अब है कि प्रदी प्यादब जी क्या इस्तिति है पूरे छेत्र में किसकी सरकार बनने जा रही है क्या माहूल लग रहा है अटेली विदान सभा में भेन आरती सिंग राव लग वग पचाहजार मतों से जीत रही है और हरियाना पर्ची बग़र खर्ची बच्चे लगें है रोग्तक से जब कॉंग्रेस का राज़ था तो प्रदेश के मुक्य मंत्रियों ने भारती जंता पाट नितरता वाजो कर रहा हैं पूरी बीज़ेपी क्या नाम है असोग वाइस चेरिमें नगरपाली का करेंड़ अच्छा आप सब साथ खड़े हैं आरती जी के ऐसा लग रहा है मुझे क्यों बीज़ेपी को तुरह पसंद किया जा रहा है और कॉंग्रेस को नकारा जा रहा है बीज़ेपी ने सबसे बढ़िया काम तो यह किया जी शिट्टी लाइट नहीं आती थी जितनी डाणियों में अब लाइट जा रही है पहे ट्रास्मर फर्मर जो लगाए हैं वहां से 24 गंटा लाइट मिलती है हर वरक को लाइट की श्वीद हमें को अंधर कर दिया था रोड़ों पर काकरी नहीं लगाइ यह थेग्डे नहीं लगाए अटेली जाते थे डाइगंटा में जाते हैं सवाड़ी तीन गंटे में अच्छा शोग जी एक मुद्धा रहाश रुवास से कॉंग्रेस ने उस मुद्धे को पकड़ कर रखा अगनीवीर योजना वाला अगनीवीर योजना को जूते की तरह निकाल कर फैक दूँगा अगर हरियाना में सरकार आती राहूल गांदी तो 370 भी दुबारी लगाने के लिए बोल रहा है ना वो तुसका वो बनेगा जबी तो लगाएगा अगनीवीर योजना जो बच्चा मैं मेरी सोच बता रहा हूँ जो बच्चा की जो 4 साल की जो यह नोक्री है उसमें बिगडने की जो उमत होती है उसमें से एक आदा बिगड सकेगा बाकि सभी लाइन पे रहेंगे बच्चे मतलब जो 12 के बाद जब अगनीवीर योजना में जाएगा तो उसका जो 5 साल का है वो समय होता है वो अपने काम से लगया रहेगा उसमें उसका द्यान इदर उदर नहीं है अगर बीजेपे इस तरह की चीज को लेकर आई अगनीवीर योजना को लेकर तो इसमें कॉंग्रेस को दिक्कत समझ में नहीं आई कि आखरकार कॉंग्रेस इसमें बीच मुद्दा नहीं था न इसलिए उसका मुद्दा बना लिया लोग बैग भी जाते हैं कोई चोटे किसानों से तो हम मिलते हैं जी हम भी किसानी है इतने कुछ हैं बावांतर समय से पहले डल जाता है अगर नाज नहीं खरीती फसल नहीं खरीती सरकार तो बावांतर डल जाता है फसल खरीदने के सपता के अंदर पैमेंट डल जाती है सपता तो बेचने में लग जाता था लो क्रिशान खुष है बिल्कुल बीजेपी से खुष है राव इंदर जित सिंग से ज़्यादा कुष है जिए विमानदार और साफ चविरी के धनी हैं बेन आरती राव में हमारी इतनी आस्ता है अलका अटेली का बविश उजवल होता दिखाई देख रहा है स्वधार साथ पाल सिंग आर्मी से रिटायर है तो आप से दो मुझे बात करने में और मज़ा आएगा अगनी वीरियोजना पे क्या हुआ करता था जब मुकस्मीर मुझे आप कॉंग्रेस की सरकार थी कोई थी जो अमारे ऊपर केस लगा दिता थे हमारे इसा है पाँट होता था अभी जैस खुला कियां पर सारे वहां के जो ईलाग के लोग आपको जितने भी आर्मी पर्शन है एर फोर्स नेवी कोई विए एवरिटिंग बोट इस बीजएपी आगे बढ़ाया बीजेपी ने आर्मी को हाँ बिल्कुल दूसरा नहीं देश बक्तिरी बावना बीजेपी में तो हमारा इन से टाच ही होना जरूरी है दूसरा राव इंदर जीत यहां का सांसत नहीं होते हो भी यहां टेले में इतना काम किया कंडिना में सीज्डी कैंटी न को भी परिवार है वो सब पीजेपी को बोड़ देंगे जो पसन है क्योंकि कांटीन खुली हुए पहले हमें मंदर कर जाना पड़ता था नारनूर जाना पड़ता था दूसरा यहां से को डारेक्टेंड दिल्ली नहीं थी अगनीवीर योजना का जो मुद्दा रहा आप इ यहां से निकल गए हैं च्यार साल के बाद तो उनको यहां प्रोटी दी जाएक श्रेट में उनको जोब के लिए सबसे पहले प्रोटीन को एक्ष्टा मार्क दे जाएंगे आप यहां स्टेट में नोकरी कर सकते हो तो तहीरी मतलब पूरी है तो राव साब इंदर जीत तो स दूसरा यहां डारेक्ट टेन नी थी हमारे को रेवारी में उतर करके बुजर्ग आदमियों को सीडी चड़ानी जाता था तो वह वड़ा दिक्कत होती थी अब यहां से बैटो सीजा दिली दिली से यहां मेरा नम गोविंद गोश्वामी मैं भी एर फोर्स से रिटार हूं अभी आपने सर से पूछ रहे थे क्या अगनीवीर रिक्वार्ड है तो मैं डेफिनेटली डिस्क्राइब करना चाहता हूं अगनीवीर बहुत रिक्वार्ड है आज परजेंट इंटरनेशनल सेनेरियों क जब यंग फोर्स चाहिए पूचर सेनेरियों को देखते विए इस तरह काम नहीं होता बट वोट की राजनिती से उपर उठके अगर भारते जनता पार्टी इस तरह का निरने लेती है तो हमें उसको वोट करना चाहिए सर यहाँ पर आपने जिक्र करा अगनीवीर का अगर कॉंग्रेस की सरकार बाईचांस अगर आती है और वह अगनीवीर को खत्म कर देती है तो कित्रा हर्याना कित्रा पीछे चला जाएगा सर फरस्ट ओफोल मैं बताना चाहता हूं यह जुमला है कॉंग्रेस पार्टी कभी भी अगनीवीर को खत्म नहीं कर सकती कभी भी तीन सो सत्तर नहीं ला सकती कभी जो ओल्ड पैंशन स्कीम को लागू नहीं कर सकती 2004 में आटल भीहरी वाजपे ने अपनी गोवर्मेंट को दाव पे रखके ओल्ड पैंशन को बंद किया था जिससे इंडिया की फैनेंशल ग्रोथ एक स्ट्रीम लाइन हुई थी और फैनेंशली इंडिया जो आज 2047 में डेवलपनेशन का देख रहा है सपना वो बेसिक फॉ क्टिरफ गृजएनल में आपने काम किया है और कांग्रेस के मिन दोनों में क्या फरक था है एकचली कॉंघ्ए के कारेकाल में भी काम किया है दिफेंस में तो ज्यादा फरक पड़ता नहीं है बिगए दिफेंस परसनला एविल नेवर करोड़ेसाइस इन गोर्मेंट बट दिजिजीजन में किंग अईय लवल इस अलवेजीए अर्गनाइजेशन वरकिंग अंडर भारत्यानता पर्टी किया इस्तिती लग रही है आपके शेत्र में कौन जीतने जा रहा है बीजेपी बीजेपी क्यों आनी चाहिए बीजेपी ने बिना खर्ची बिना पर्ची नोकिल लगाई है विकासकारी रोड़ा का जानी पर्ची और गुष्टी अपर्ची अब तीन गंटे में पुश्टतें द्याइज आज रहे हैं तो अरी हम तो बागे साल यह है का अधी जैसे मजबूत नेतिर तो आमें मिल्या है और सतर सालकी राजनेतिम में कोई दाग नहीं है ठीक है जिताने जारें अधीन जी बिल इस पूरे अटेली में क्या माहोले पूरे हरियाना में और अर्याना में सब कुछ बाज बेजिपी हो रही है यह जुद्ध है अचे पसंद है फान बाजन बाजपा ने इसकाम हुआ है अजद करें हैं मा न दिन नमोदी और मनौलाल खट्टर ने खट्टर से बाद में शेडिन नाजी और अटेली में प्रत्याशी है आर्थी सिंग जी क्या लगता है कि तने वोटों से जीतेगी जितेगी जी जी उनिता यादव है कॉंग्रेस ने उतारा है मैदान में 2014 में उतारा था पिछली बार साथ जार पर तो फिर बीजेपी का ही जोड़े और बीजेपी जी और बीजेपी ने जैसे का हमारे चाटर में बाजरा पैदा होता था जिसको शिवाड़ बोलते तो जिसका कोई बाव नहीं होता था आज गियों शेमें आए साड़ेशब्स सुरुपे इसान खुष बिल्कुल खुष मै किसान जो कहले पहलिमी खुंप आखर नहीं। किसान नाराज मिसों तो कहें थिन डाखर में बढ़काई कर कर दिए काम है अब फिर प्धिर ने पर डिया अ मा Kimchnu बिल्कुल कि लिए गड़ेगी क्यूंकि सबसे वड़ी बात तो ही है आमारे पिर ये आईरवाल के निर्ट रावतुलाराम की वंसज है वो 18 स्थावन में सबसे पहला करांती कारी और इस देश के लिए बलदान देने नहीं रावतुलाराम था उसकी वंसज है जब तो जिताना है आजी क्या ना बताओ जी राम सिंग नाम है जी ताओ जी क्या इस्तिती लग रही है आपको कॉंगे सारी बीजेपी के मुकाबले में कोई कंडिडेट ही नहीं है बिलकुल फिक है और बहुत यंग है और हमारा भवीश है अमारे बच्चों का भवीश है उसके साथ क्या पेक्षा है बीजे पी की अगर आरती जी जीती है कि अटेली के अंदर सबसे पहले एक काम होना चाहिए अगर राज्य में जो भी हो जाएगे सबसे पहला अटेली में आएगे अटेली का दिहान लखा जाएगे क्या नाम है सब्तेवीर शिंग नाम है क्या इससे थी है आपके शेतर में कौन जीत निगा रहा है अगरी बारती जंता पार्टी की जीत और अटेली में तो बहन जी एक तरफा चुनाव जीत रही है क्यों आनी चाहिए आरती जी बिदाय क्यों बढ़नी चाहिए क्या खूब यूंगे उनके रहे है समाज की सेवा के लिए तो भारती जंता पार्टी के सिपाई हो गई राव साब के सिपाई है तो हम तो बीजेपी कोई वोट देंगे जितने भी बिदान साबा वें घूमना हों हर को यह कह रहा है कि हम तो राव साहों को बोड दे रहे हैं इतना पसंद किया जाता एक अच्छे नेता है सच्छे नेता इमानदार है साफ नीती से काम करते हैं जंता की बलाई में 2400गंटा तत पर रहते हैं बीजेपी ने बीजेपी के इंदर में लेके चली गई बढ़िया पद दे दिया इसका मतलब सई दाओ खेल दिया जनता खुस है और राव साव की यह समझो कि आशिरवाद से तकरीबन सारी शेते ही जीत जाएंगे मेरे नम राज कुमार जी क्या इस्तिती है आपके शेतर में कौन जीतने जा रहा है देखो सबसे पहले में यह कड़ा चाहता हूं जिस टाइम अरियाना पंजाब इखटे थे तो इस एरिया के पैचान राव तोलाराम सावशी की जाती है और वह पहला सब्सक्राशनानी था मं उन्होंने ही आजादी के लिए बिगुल बजाया था और राव ब्रेंदर साव भी आर्मी में कमिशन ओफसर थे और तीसरा राव इंदर जी साव हैं और राजरक्षा मंत्री रहे हैं वह नोट अर्याना अर्याना पंजाब के वन ओफ दा बेस्ट सवताता शेनानियों का प ऐसे जाता हूं और उनकी हेंड़न यह दोले हैं अब देखना दिल्चसब बहुआ कि आखिरकार अटेली विदान सवाचेत्र में किसकी जीत दर्ज होती है आर्ट तारी को परीणाम आएगा देखते हैं कि आखिरकार बीज़ेपी के परत्याशी आर्ती सिंगराव या फिर कॉंग्रेस के परत्याशी अनिता यादव किसकी जीत इनमें से होने वाली है